सनातन धर्म का सांस्कृतिक इतिहास वेदों, पुराणों, उपनिषदों और ग्रंथों से मिलकर बना है, जिनमें से एक है shiv puran. इसमें कई ऐसी घटनाओं का उल्लेख है जिनका ज्ञान बहुत कम ही लोगों को होगा। shiv puran में एक ऐसी ही पौराणिक कथा का वर्णन है जिसमें कहा गया है कि माता पार्वती और भगवान शिव की कार्तिकेय और गणेश के अलावा और भी संतानें थीं। उन संतानों की उत्पत्ति कैसी हुई, क्या थे इनके नाम और कहां होती है इनकी पूजा, आइए जानते हैं। shiv puran की कथा। shiv puran में भगवान शिव की सिक्स संतानों का उल्लेख मिलता है, जिसमें तीन पुत्र और तीन पुत्रियों का वर्णन है। भगवान गणेश और कार्तिकेय के बारे में तो सभी जानते हैं, लेकिन इनके अलावा भी भगवान शिव की तीन पुत्रियां और एक पुत्र था, जिनका परिचय कुछ इस प्रकार है। भगवान शिव के तीसरे पुत्र का नाम अय्यप्पा है, जिनकी पूरे दक्षिण भारत में लोग बड़ी आस्था के साथ पूजा अर्चना करते हैं। पुत्रों के अलावा भगवान शिव की तीन पुत्रियां और भी थीं, अशोक सुंदरी, ज्योति और वासुकी, जो अत्यधिक सुंदर थी, परंतु उनमें से एक माता पार्वती की सौतेली संतान थी, अशोक सुंदरी। भगवान शिव की बेटियों कहा जाता है कि भगवान शिव और देवी पार्वती की पहली पुत्री अशोक सुंदरी का जन्म मां पार्वती ने अपने अकेलेपन को दूर करने के लिए दिया था। चूंकि अशोक सुंदरी देवी पार्वती के अकेलेपन के शोक को खत्म करने के लिए पुत्री रूप में आई थी, इसलिए उनके नाम में अशोक पड़ा और मां पार्वती के समान सुंदर होने के कारण अशोक नाम के साथ सुंदरी नाम जोड़ा गया। ऐसी मान्यता है कि जब भगवान शिव ने क्रोध में आकर भगवान गणेश का सर धड़ से अलग कर दिया था, तब उस समय अशोक सुंदरी भयभीत होकर नमक के बोरे में छुप गई थी। इसी वजह से उनको नमक के महत्व के साथ भी जोड़ा जाता है। गुजरात में इनकी पूजा होती है। भगवान शिव और देवी पार्वती की दूसरी पुत्री ज्योति से जुड़ी दो कथाएं प्रचलित हैं। पहली कथा के अनुसार ज्योति का जन्म भगवान शिव के तेज से हुआ था और दूसरी कथा के अनुसार मां पार्वती के माथे से निकले तेज से इनका जन्म हुआ था, इसलिए इनका नाम देवी ज्योति और मां ज्वालामुखी पड़ा। तमिलनाडु के कई मंदिरों में इनकी पूजा होती है। माता पार्वती की सौतेली पुत्री वासुकी भगवान शिव की तीसरी पुत्री वासुकी, जो देवी पार्वती की सौतेली संतान थी। वासुकी का जन्म भगवान शिव के पसीने से हुआ था। कहा जाता है कि एक बार भगवान शिव का पसीना कद्रू यानी सांपों की देवी की प्रतिमा को छू गया था, जिससे वासुकी का जन्म हुआ, इसलिए इन्हें शिवपुत्री ही कहा जाता है। इनको मनसा नाम से भी जाना जाता है। बंगाल के कई मंदिरों में इनकी पूजा की जाती है। हालांकि तीनों बहनें अपने भाइयों की तरफ इतनी चर्चित तो नहीं है और ना ही इनके बारे में ज्यादातर लोग जानते हैं, लेकिन भारत के कई हिस्सों में इनकी पूजा की जाती है। तो दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।